आज हमारे साथ हैं बिधान सवा छेत्र चंगन पथरिया से बहुजन समाज पार्टी की उम्मिदबार स्रीमती रामबाई गोबन सिंग परिहार आईए बात करते हैं से रामबाई जी पिछले दुनों जो आमसबा हुई थी उसमें जो अपार भीड देखी गई उसे देखकर क्या लगता है कि रामबाई चुनाव जीत रही हैं जी बलकुल जो हमारी पिछले दुनों बाईस तारीक को आमसबा हुई वेहन कुमारी मायवती जी की उपस्तिती में तो जो आमसबा हुई उसमें ना तो करमचारी थी ना ही उसमें आसाकारे करता थी ना कोई पैसों से बुलाई गई जनता थी वो दिल से स्वेम अपने खर हुई है नहों सकती है तो इस सवा को देखके ऐसा लगता है कि रामभाई विधहक बन रहे हैं किसानों के हितों को लेकर आपकी दवंगई के चर्चे होते आए हैं और सुनने में आया है कि आप कई बार जेल भी गई हैं तो क्या माना जाए ये सिलसला जारी रहेगा या थम ज इसका किसान अन्य दाता किसान के साथ सम्मे बड़ा चलावा हुआ है आठार दिन मंडियों में भूंके प्यासे बैठे हैं जिनने उस जिस तपती दुपहरी में लोग बाहर नहीं नकलते थे घरों से उस समय आठार दिन मंडियों में किसान बैठे हैं उस किसानों की समस्य देखने कोई नहीं आया, पर मैं एक किसान की बेटी हूँ, और एक दम पथरिया विधान सवाके, ना सभी दमोजले के किसान भाई मेरे अपने हैं, मैं उनका दुख दर्द ना कभी देख सकती हूँ, ना देखूंगी यांगी, मैं उनके लिए सदा लड़ती रही हूँ, आने बेंचा और उनको पैसे मिले और अपने घर आ गए, पहले तो मैं ये कोशिस करूँगी, करूँगी नहीं, जी तोड़के लड़ूँगी, कि जैसा था बैसा ही हो, अना आज अपने बेंचे और लेखे पैसे अपने घर आ है, हम जंत किसानों को मैंने देखा है, कि तब ही समझ सकता है, रामबाई जी हम आप से ये जानना चाहते हैं, आप समा समा पर बेरोजगारी को लेकर बात करती हैं, इस समस्या से निपडने के लिए आपकी क्या ये उजना है? हमारे मन में बेरोजगारी को खत्म करने के लिए ये उजना है, कि जैसे आज है फैक्टरी है, जैसे माई सेम फैक्टरी है, तो माई सेम फैक्टरी जो है अपनी, तो उसमें जो बाहर के लोग लगे हुए हैं, कहीं भी कर रहे हैं, तो वो तो ठीक है, लेकिन आज पथरिया बिधान सबा में जो फैक्टरी है तो पहले तो दमो पथरिया बिधान सबा के लोगों को 90% मौका मिलने चाहिए नोजवानों को पड़ी लिखे लोगों के लिए फिर उसी फैक्टरी को मैं कोशिस करूँगी के एक से दो दो से तीन बढ़ती जाए ताकि उस फैक्टरी में इस छेतर के नोजवान पड़ी लिखे लोग उसमें रोजगार मिल सके अपने माबाप से दूर ना जा सके और रोजगार के लिए इनके आंगे चलके मैं और भी कोशिस करूँगी कि इनके लिए क्या बेवश्टा कर सकती हूँ जो अपने परिबार से दूर ना जाए और अपने ही घरों में रहें अपने परिबार के साथ रहें रमा जी किन किन मुद्दो को लेकर आज आप जनता के बीच में बोट मांगने जा रही हैं मैं जनता के बीच में मुद्दा लेके तो नहीं जा रही हूँ क्योंकि मुद्दे लेके बोज आते हैं जिने कुछ करना नहीं होता है जो मुद्दिल एके पहले से जाते हैं लोगों के बीच में जनता को जूंट फरे जहां सा देखे बोट लेते हैं ये काम दूसरों का होगा मैं तो जनता के बीच में यही कहने जाती हूँ कि आप मुझे समर्थन दें आप के लिए मुझे जो भी करना पड़ेगा मैं आपके साथ करूँगी और पहले से मैं मुद्धा किसी को बताऊंगी कि मैं यह करूँगी बो करूँगी यह करूँगी यह आज तक नेता जाई तो करते आए और जनता इसी भरम में तो आज तक लुटती आ रही पर मैं जनता को अपनी पतरी अबदान सबा की जनता को तो मैं नहीं लुटने दूँगी ना छलने दूँगी पतरी अबदान सबा की जनता के साथ तब कोई गलत काम नहीं होगा, उनके साथ बरावर ने आये होगा और जो भी मुझसे उनके साथ बन पड़ेगा, मैं उनके लिए जीतूर कोशिस करूँगी जो भी उनकी समस्या हैं, कैसे उनको हल किया जाए, वो मैं करूँगी चलिए जीत के लिए कितनी आशावान हैं, आपके मन में कितना विश्वाश जीत के लिए